तो hi everyone, this is your Aman Dhattarwal और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बड़े अनाउंसमेंट की। इस एडमिशन सीजन के दौरान UGC ने एक बड़ी न्यूज़ लेकर आए हैं जो कि आप सभी स्टूडेंट्स को आज नहीं तो कल डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपकी जर्नी में अफेक्ट करेगी या हेल्प कर रही होगी। तो ये बड़ी न्यूज़ ये है कि अब आप कॉलेजेस के अंदर साल के अंदर दो बार एडमिशन ले पाएंगे। जहां पहले पूरे साल में सिर्फ जुलाई अगस्त के अंदर ही एडमिशन लिए जाते थे, अब ग्लोबल स्टैंडर्ड्स की बराबरी करते हुए जुलाई अगस्त के साथ साथ जनवरी फेब में भी आप एडमिशन ले पाएंगे। यह UGC ऑलरेडी एक साल पहले इंप्लीमेंट कर चुका था, पर ऑफलाइन में इंप्लीमेंट नहीं हुआ था, सिर्फ इंप्लीमेंट हुआ था ऑनलाइन कॉलेज डिग्रीज के लिए और जो आपकी ओपन कॉलेजेस होते हैं, डिस्टेंट लर्निंग प्रोग्रामिंग स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए। तो ऑब्जर्वेशन ये पाई गई कि जहां 19 टू 20 लाख स्टूडेंट्स जुलाई अगस्त में एडमिशन ले रहे थे ऑफलाइन में, वहीं पे इस रूल की वजह से लगभग four lakh twenty eight thousand students ने जैन फेब में ऑनलाइन और डिस्टेंट लर्निंग में एडमिशन लिया। तो ये एडमिशंस में बढ़ोतरी को देखते हुए UGC ने निर्णय लिया कि अब हम ऑनलाइन और डिस्टेंट लर्निंग के साथ साथ ऑफलाइन जो एडमिशंस हैं वो भी इस साल से 2024 और से लेकर 25 वाला जो पहला साल है इसमें इंप्लीमेंट हो रहा होगा। और यह इंप्लीमेंटेशन आपके अंडर ग्रेजुएशन जो डिग्री है, जो बारहवीं के बाद आप सीधा हम ट्वेल्थ के बाद लेते हैं, साथ में आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन हो गई, मास्टर्स हो गई और साथ में पीएचडी, इन तीनों लेवल पे ये इंप्लीमेंट किया जा रहा है। अब यहाँ पे हम समझेंगे कि कैसे यह डिसीजन आप लोगों की जर्नी में या आप लोगों की लाइफ में, चाहे आप अंडर ग्रेजुएशन करें या कल को मास्टर्स करें, कैसे अफेक्ट कर रहा होगा। जल्दी से सबसे पहले ये समझेंगे इसको करने के मेजर कारण क्या है, दूसरा ये समझेंगे क्या ये आपके लिए बेनिफिशियल है क्या, और तीसरा ये समझेंगे कि इसके अंदर क्या मेजर डिफिकल्टीज हैं या डाउट्स हैं जिनका आपको ध्यान प्रिकॉशंस रखना चाहिए। पहला मेजर रीजन जो इसमें यार बताया जा रहा है वो ये कि काफ़ी सारे फॉरेन जो एक्सचेंज प्रोग्राम वाले आपकी डिग्रियां होती हैं, जैसे अगर आपको बाहर पढ़ने जाना है तो आप साल में दो बार एडमिशन ले सकते हो, पर इंडिया में आपको साल में एक बार ही मौका मिलता है। तो ऐसे में अब जिन यूनिवर्सिटीज़ के फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ के साथ एक्सचेंज प्रोग्राम है तो वहाँ पे अब एक अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी मिल रही होगी। दूसरा ये कि बाहर के बच्चे के जो एडमिशन हैं, जो इंडिया की यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेते हैं, उनको भी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी एडमिशन लेने की। तीसरी ये कि कई बार बच्चे होते हैं जो ड्रॉप ईयर लेते हैं कि यार हम दम लगा के ड्रॉप ईयर के अंदर पढ़ेंगे, फिर तीन चार महीने में ऑब्जर्व करते हैं कि यार नहीं, इतना मन नहीं कर रहा, या आपको डिमोटिवेटेड फील करते हो, या आपको लगता है कि मेरे हेल्थ रीज़न की वजह से मैं जुलाई अगस्त में एडमिशन नहीं ले पाया, या लेट एडमिशन आपका हो गया, आपने री रिजल्ट के लिए अप्लाई किया था, जो भी ऐसे कारण रहते हैं, तो अब बच्चे को एक साल वेट नहीं करना पड़ेगा, वो छः महीने के अंदर ही दोबारा अपने कॉलेज के अंदर एंटर कर सकता है जैन फेब के अंदर। इसके साथ साथ जो दो और रीज़न यार यहाँ पे समझ में आ रहे हैं कि इन्होंने कहा है कि यह तभी पॉसिबल है, जैन फेब में आप तभी एडमिशन ले सकते हो जब पहला आपके पास रिक्वायर्ड फैकल्टीज हो, क्योंकि फैकल्टीज की बहुत ज़्यादा यार कमी है सारे कॉलेजेस के अंदर, स्पेशली गवर्नमेंट कॉलेजेस के अंदर। और दूसरी चीज़ भी बताई गई है कि आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर भी होना चाहिए बच्चों को बैठाने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले जो इस निर्णय का फ़ायदा ले रहे होंगे, बेनिफिट ले रहे होंगे, वो होंगी आपकी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ एकदम से एक दो ब्लॉक, तीन चार बिल्डिंग और खड़ी कर देती हैं, कुछ हॉस्टल लगा देते हैं, और यहाँ पे एक एडिशनल सोर्स ऑफ रेवेन्यू आ रहा होगा, स्पेशली आपके ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम से तो आ ही रहा है, और साथ में आपके ऑफलाइन मोड में भी कई सारे ऐसे बच्चे होंगे जो ड्रॉप ईयर हो गया मेडिकल रीजंस की वजह से, अब जैन फेब में भी एक्स्ट्रा एडमिशन्स हो रहे होंगे। साथ में गवर्नमेंट को जो इसमें फ़ायदा हो रहा होगा वो ये कि आपका एक जो अंडर ग्रेजुएशन का रेशियो है या पोस्ट ग्रेजुएशन का रेशियो है कि कितने बच्चे कर पाते हैं, वो एक बढ़ रहा होगा। क्योंकि कई बार बच्चा सोचता है कि यार एक पूरा साल वेट करते हैं या मास्टर्स के लिए एक साल कौन और वेट करेगा, इस तरह के कारणों की वजह से अब एडमिशन होपफुली ज़्यादा हो रहे होंगे। अब यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि अभी के लिए ये चीज़ ऑप्शनल रखी गई है, जिसका अर्थ ये है कि जितने भी आपके कॉलेजेस हैं, जितनी भी आपकी यूनिवर्सिटीज़ हैं इंडिया की, उनके पास ये ऑप्शन है कि इस साल वो जैन फेब में एडमिशन लें या ना लें, छः महीने का उनके पास टाइम है ये समय लेने का। मोस्ट प्रोबेबली प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ इसके ऊपर पहले जंप करेंगी। और दूसरे अब दो बड़े सवाल यहाँ पे उठ के आते हैं। पहला बड़ा सवाल ये कि ये जो जैन फेब के अंदर हमारे एडमिशन होंगे, इसका एग्जाम कब होगा? क्या जो एग्जाम पहले हुआ था उसी के बेसिस पे एडमिशन हो जाएगा या एक सेकंड एग्जाम कंडक्ट किया जा रहा होगा? और दूसरा बड़ा सवाल ये आता है कि जो बच्चे जैन फेब के अंदर एडमिशन लेंगे, क्या उन्हें सेम प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी? क्या उन्हें सेम जॉब अपॉर्चुनिटी मिलेंगी? क्या कंपनीज जो पहले हमेशा जो बेस्ट कंपनीज होती हैं ना यार, किसी भी कॉलेज में प्लेसमेंट के लिए आती हैं, वो सबसे फर्स्ट मंथ में ही आ जाती हैं। फोर्थ ईयर में जब आपका फर्स्ट मंथ होता है, which is your August month, July July August month में ही आपकी बेस्ट कंपनीज आ जाती हैं। तो क्या जो बच्चा बाद में एक सेमेस्टर बाद एडमिशन ले रहा है उसे भी उनकी अपॉर्चुनिटीज मिलेगी? क्या कंपनी उसी कॉलेज में दो बार आएंगी? तो ये एक बड़े सवाल आ जाते हैं। और ऐसे में हर एक जो स्टूडेंट है, मैं स्पेशली बीटेक के अंदर या बाकी जितनी भी डिग्रीज जहाँ के अंदर बच्चों को प्लेसमेंट मिलती है, एटलीस्ट आपको तीन से चार साल का वेट करना चाहिए अंडर ग्रेजुएशन के अंदर ये देखने के लिए जो फर्स्ट बैच जैन फेब का है उनकी कैसी प्लेसमेंट है, उनको पहले आप एनालाइज कर पाएं। दूसरा, ये किन बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है? ये उन बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होगा जो मास्टर्स कर रहे हैं। ऐसे बच्चे जो कि यार अपना बीटेक तो कर लिया, उसके बाद एमबीए करना चाह रहे हैं, तो कई बार आप साल दो साल के लिए बीच में जॉब करते हो, तो अब व्यक्तियों को वेट नहीं करना पड़ेगा एक साल के लिए कि कैट का पेपर तब आएगा मैं तभी एडमिशन ले पाऊंगा। अब वो क्या है, साल में दो बार एडमिशन ले पाएंगे। साथ में मुझे लगता है कि शायद हो सकता है कि जो एग्जाम्स हैं वो भी साल में मल्टीपल टाइम्स होने लग जाएं। तो बाहर काफ़ी सारे जो ऐसे ही होते हैं, वहाँ पे क्या होता है, हर दो दो तीन तीन महीने में भी एग्जाम होते हैं जो बाहर की यूनिवर्सिटीज़ हैं, या साल में दो बार पेपर हो रहे होते हैं। हो सकता है सिमिलर पैटर्न हमें आगे देखने को मिले कि कोई बच्चा कल को एमबीए करना चाहता है तो उसके साल में दो पेपर हो रहे हैं या एक पेपर के बेसिस पे अब वो साल में कभी भी दो टाइम पे एडमिशन ले सकता है। सिमिलरली जो पीएचडी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक बहुत अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि कई बार जब आप ये मास्टर्स और पीएचडी प्रोग्राम के लिए जा रहे होते हो तो बजाय एक साल वेट करने के या आठ महीने वेट करने के, दस महीने वेट करने के, सिक्स मंथ एक आपका स्वीट स्पॉट निकल के आ रहा होगा। अंडर ग्रेजुएशन में ये सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए बेनिफिशियल रहेगा जो काफ़ी बार ड्रॉप ईयर ले रहे होते हैं। ड्रॉप ईयर में हमेशा शुरुआत के दो तीन महीने तो बड़ा जोश सा रहता है कि मैं एकदम से इतनी सारी पढ़ाई करूंगा कि मैं इस बार तो अच्छे से क्लियर कर जाऊंगा, पर फिर कई बार उन्हें डिक्लाइन मिलता है कि यार शुरुआत में जोश था फिर एकदम से गिर रहा है। अब ऐसे कारणों के अंदर उन्हें पूरे आठ दस महीने और वेट नहीं करना पड़ेगा, वो अगले दो तीन महीने के अंदर ही फिर जैन फेब में एडमिशन ले लेंगे। पर अंडर ग्रेजुएशन में मुझे अभी थोड़ा सा ये रिस्की लग रहा है, स्पेशली ऑफलाइन मोड के अंदर, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज सेम मिलेंगी क्या। और दूसरा, क्या जैन फेब में जो बच्चे आ रहे होंगे उन्हें मतलब सेकेंडरी स्टूडेंट्स की तरह तो नहीं देख रहा जा रहा होगा कि भाई जो स्मार्ट बच्चे थे उन्हें तो जुलाई अगस्त में एडमिशन ले गया, फिर जो बच्चे बच गए फिर उन्होंने जैन फेब के अंदर एडमिशन लिया। तो इस चीज़ को नॉर्मलाइज होने में हो सकता है कि तीन चार पाँच साल लगें और उसके बाद ये चीज़ थोड़ी सी एक्सेप्टेबल हो रही हो, राइट। तो इसी के साथ इस बड़ी न्यूज़ के साथ यार हम ये समाप्त करते हैं। ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी यार, उसी के एक तरीके से फॉलो अप हो रहे हैं ये जितने भी डिसीजंस हैं। तो इसी के साथ आज का ये सेशन समाप्त करते हैं। I have hope जितने भी मास्टर्स और पीएचडी स्टूडेंट्स हैं वो इसका अच्छा बेनिफिट उठाएंगे आने वाले समय के अंदर। तब तक के लिए कई सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट था, भैया क्या आप जैन फेब के अंदर भी एडमिशन ले सकते हैं? तो आप वेट मत करो, कोई किसी भी कॉलेज ने भी डिसाइड नहीं किया है स्पेशली अंडर ग्रेजुएशन लेवल पे कि कौन कौन ले रहे होंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह सब बिल्ड होगा। तो your main focus should be only on the July August admission process, ठीक है। तो इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। तब तक के लिए love you all, take care and see ya.